नीतीश कुमार ने अचानक से शाम होते होते फिर से पॉलिटिकल मूड बदल दिया है। आपको बता दें कि नीतीश कुमार लगातार पिछले कई दिनों से इसी तरह की बातें कर रहे हैं और वो अचानक से शाम होते होते तक Bihar के पॉलिटिकल मूड को चेंज कर देते हैं। आपको बता दें कि नीतीश कुमार ने आज जो पॉलिटिकल मूड चेंज किया है और फिर से एक चर्चा शुरू हो गई है, हम उसके बारे में आपको बताते हैं। लेकिन इससे पहले आपको बता दें कि नीतीश कुमार ने दो दिन पहले जितनी भी बातें कही थी, उन्होंने कहा था कि भारतीय जनता पार्टी के नेताओं से उनके गहरे संबंध है, मधुर संबंध है और ये जीते जी संबंध बरकरार रहेंगे। इन सारी बातों को कहने के बाद नीतीश कुमार ने जब मीडिया ने इस खबर को चलाया, उसके बाद से मीडिया पर नाराज़गी भी जाहिर की और कहा कि अब वो मीडिया में कोई भी सवाल जवाब नहीं करेंगे और ना ही मीडिया को कोई बाइट देंगे। मामला था कि आखिर इस तरह की बातें क्यों चलाई जा रही है कि हम फिर से भाजपा में वापस जा रहे हैं, ये हमारे संबंध है जो हमारे जीवन पर्यंत रहेंगे। इसके साथ साथ जब मोतिहारी में नीतीश कुमार ने ये बातें कही थी भारतीय जनता पार्टी को लेकर के, तो Bihar की राजनीति में उबाल आ गया था। लेकिन आज जो नीतीश कुमार ने किया है उससे क्या होने वाला है ये हम आपको बताते हैं, और क्या किया है नीतीश कुमार ने मूड चेंज हम वो बताते हैं। उससे उसके बाद आपको बता दें कि नीतीश कुमार ने स्पष्ट कर दिया कि इस बात को इसी तरह से रखनी चाहिए थी मीडिया को, लेकिन मीडिया ने अपने हिसाब से रखा। लेकिन उसके साथ साथ उन्होंने तेजस्वी यादव के पीठ पर हाथ रख के कहा कि ये बच्चा है हमारा, सर्वस्व इसी का है, आगे इन्हीं को करना सब है। इसके बाद से फिर से पॉलिटिकल मूड चेंज होने लगा था और ये बातें जोड़ करके देखी जा रही थी नीतीश कुमार के मोतिहारी वाले बयान से कि मोतिहारी वाले बयान पर रिएक्शन ना आए, इसलिए नीतीश कुमार ने बातों को पैचअप करने के लिए ऐसा किया है। लेकिन नीतीश कुमार इसके बाद जो आज किए हैं वो बात साफ बता रही है कि कहीं ना कहीं नीतीश कुमार के मूड में या नीतीश कुमार के मन में कुछ ना कुछ है। इसको जानने के लिए थोड़ा सा आपको पीछे जाना पड़ेगा, आपको याद करना पड़ेगा कि किस तरह से अशोक चौधरी वर्सेस ललन सिंह वाले एपिसोड पर भी राख डालने की कोशिश की गई थी। हालांकि ललन सिंह ने इस तरह की कोई बात और न इसका कोई सफाई दिया, लेकिन अशोक चौधरी ने सफाई जरूर दिया था। बरबीघा गए और बरबीघा पहुंचने के बाद उन्होंने कहा कि वो मेरे बड़े भाई हैं, उनसे हमारा कोई भी झमेला नहीं हो सकता है, वो जो कहेंगे हम समझेंगे, सुनेंगे और करेंगे। लेकिन उसके ठीक एक दिन बाद अशोक चौधरी वर्सेस जो ललन सिंह हुआ, नीतीश कुमार अशोक चौधरी के घर पहुंच जाते हैं। अशोक चौधरी सुबह सुबह पहुंच जाते हैं और इसके साथ साथ जब नीतीश कुमार निरीक्षण करने पहुंचते हैं विभिन्न विभागों का, तो वहां अशोक चौधरी पहले से मौजूद रहते हैं। इन सारी बातों को लेकर के नीतीश कुमार ने जो तस्वीरें आप देख रहे हैं, अब इन तस्वीरों के मायने हम आपको बताते हैं। एक तरफ जहां पार्टी के भीतर लगातार आप देख रहे होंगे टूट हो रहा होगा, अभी हाल फिलहाल में लगातार जिस तरह से ललन सिंह अध्यक्ष बने हैं उसके बाद से पार्टी के भीतर जो कुछ भी हुआ है आपसे छुपा नहीं है। पहले आरसीपी सिंह, उसके बाद से उपेंद्र कुशवाहा, उसके बाद से रणवीर नंदन, रणवीर नंदन के बाद दो दिन पहले ही ललन पासवान छोड़े हैं। इससे पहले भी सुहेली मेहता और ये लंबी फहरिस्त है। लेकिन रणवीर नंदन के संबंध ललन सिंह और नीतीश कुमार से गहरे बताए जाते थे, क्योंकि इनका नाम उससे पहले भी आया था कि ये नीतीश कुमार के करीबियों में से एक हैं, खास करके उस समाज से आते हैं। हमने आपको खबरों में बताया भी था कि कायस्थ समाज को कोई बड़ा प्रतिनिधित्व नहीं मिलता है। भारतीय जनता पार्टी के दो विधायक जीत करके आए हैं, तो वहीं सांसद भी जीत करके आते रहे हैं, लेकिन जदयू इस समाज को जो कम संख्या में है इनको प्रश्रय देती है। लेकिन अचानक से हमने ये भी आपको बताया कि जिस तरह से रणवीर नंदन की वहाँ से एग्जिट हुई, उसके बाद से ये कहानी कही जाने लगी कि एक कहीं ना कहीं जो कायस्थ समाज है उसके लिए भी कब्रगाह बनता जा रहा है जनता दल यूनाइटेड। इसके बाद नीतीश कुमार का सीधे रणवीर नंदन के यहाँ चला जाना, रणवीर नंदन के निमंत्रण पे गर्दनीबाग ठाकुर बाड़ी में जाना और वहाँ उनसे आत्मीयता के साथ मुलाकात करना। सूत्रों के माध्यम से बहुत सारी बातें पता चली है, लेकिन जिस मूड में जिस तरह से नीतीश कुमार मिले हैं उससे लग रहा है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि एक और खिड़की रणवीर नंदन के माध्यम से भारतीय जनता पार्टी में नीतीश कुमार ने खोल दिया है। हालांकि रणवीर नंदन के बुलावे पर गर्दनीबाग ठाकुरबाड़ी के अलावा रामकृष्ण मिशन नाला रोड और बांसघाट स्थित सिद्धेश्वरी काली मंदिर भी नीतीश कुमार पहुंचे। अब क्या समझते हैं इन तस्वीरों को देखने के बाद, कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार। अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।